हेलो एवरीवन, आज है 15 जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Alok Industries के बारे में। 15 रुपए का शेयर है और वीडियो में बातचीत भी करेंगे कि जिस प्राइस पे ये ट्रेड कर रहा है वो प्राइस अट्रैक्टिव है भी कि नहीं, और आने वाले दौर में क्योंकि भैया मुकेश अंबानी की ही कंपनी है ये, तो क्या इसका कोई इम्पैक्ट पड़ सकता है कि नहीं। वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Alok Industries का शेयर पंद्रह रुपए का है और भैया गिरता ही जा रहा है। देखा जाए तो अभी भी रिकवर नहीं कर पा रहा है। पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो एक महीने में साढ़े सात परसेंट की गिरावट है। एक झटके में टूटकर पंद्रह रुपए से भी नीचे गया जरूर था, दोबारा थोड़ी बहुत तेजी बनी, लेकिन अभी देखें तो उसी के आसपास घूम रहा है। एक साल में देखा जाए तो सैंतालीस परसेंट की गिरावट है, चौंतीस रुपए से ये लगातार टूट रहा है और अभी भी देखो तो कहीं पर भी लगा नहीं कि ये रिकवर कर रहा है। हर बार ये टूटता ही गया। बीच बीच में अगर तेजी बनी भी तो वो टेम्पररी तेजी थी, ये दोबारा उससे नीचे की तरफ टूटता हुआ, नीचे की तरफ जाता हुआ हमें नजर आया। देखिए, Alok Industries का शेयर तब सबसे ज्यादा चर्चा में था जब एक बहुत बड़ी छलांग इसने लगाई थी कोरोना टाइम में, जब बाकी कंपनियों के शेयर टूट रहे थे, ये भागे जा रहा था, भागे जा रहा था। रीजन क्या था? रीजन सिंपल था, कोरोना में इन्होंने भैया पीपीई किट बनाना शुरू किया था जिस, जिसकी सबसे ज़्यादा शॉर्टेज थी, और इस खबर का बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ा यहाँ पर, और यही वजह थी कि दो रुपए से साठ के करीब पहुंचने वाला था, लेकिन उसके बाद लगातार टूटा है और अभी भी वो रिकवर नहीं कर पाया है। बीच बीच में तेज़ी ज़रूर बनी थी, यहाँ पर स्विंग ट्रेडिंग के मौके बने ज़रूर थे, लेकिन उसके बाद लगातार हमें यहाँ पर देखा जाए तो पिछले एक साल से लगातार टूटा है ये। 2022 के जनवरी महीने में देखा जाए तो सत्रह सत्रह जनवरी को चौंतीस रुपए का ये शेयर था, उसके बाद लगातार ये टूटा ही है। देखा जाए तो मिड कैप शेयर है ये, सात हज़ार पाँच सौ करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स अगर हम देखें तो इसके जो वॉल्यूम है वो सिर्फ साढ़े नौ लाख है, जो कि बहुत कम वॉल्यूम है। एक्चुअली में इसके वॉल्यूम थोड़े ज़्यादा होने चाहिए थे, और कम वॉल्यूम के एक रीज़न यहाँ पर यह भी है कि काफ़ी लोगों को लग रहा है कि जो लॉक इन पीरियड है तीन साल का, क्योंकि देखो Alok Industries वो कंपनी थी टेक्सटाइल की जो बर्बाद होने मतलब बर्बाद हो चुकी थी, एनसीएलटी में जा रही थी, बिक रही थी, वहां से मुकेश अंबानी ने इनको खरीदा और तीन साल का यहाँ पर जो था कि भैया लॉक इन पीरियड के तीन साल तक वो इसको डिलिस्ट नहीं करवा सकते। और अभी जैसे जैसे वो लॉक इन पीरियड खत्म होने की कगार पर आ रहा है, वैसे वैसे लोगों को कहीं ना कहीं थोड़ा सा कंसर्न यहाँ पर बना हुआ है कि क्या होगा अगर तीन साल के बाद या फिर कुछ सालों बाद आ, ये इनको डीलिस्ट करवा दे, क्योंकि जब भी कंपनी डीलिस्ट होती है रिटेल इन्वेस्टर को कुछ नहीं मिलता है। ठीक है, ये हमने देखा है। यहाँ पर कंपनी के फंडामेंटल्स भी उतने अच्छे नहीं है, खास करके इनके प्रॉफिट्स की बात करें तो एक सौ नब्बे करोड़ का लॉस हुआ है इनको सितंबर में, इससे पहले एक सौ चालीस करोड़ का लॉस है। लेकिन अच्छी बात यहाँ पर यह कि इनके रेवेन्यू जो है वो बढ़ते हुए हमें नजर आ रहे हैं। प्रमोटर के पास पचहत्तर परसेंट की होल्डिंग है, one point ninety four percent F I के पास है, zero point zero three percent के म्यूचुअल फंड के पास है, zero point sixty percent insurance company के पास है। प्रमोटर का एक भी शेयर गिरवी नहीं है। रिलायंस इंडस्ट्रीज यहाँ पर प्रमोटर के तौर पर है।
Alok Industries में अगर हम देखें तो Alok Industries में कोई भी बेचने की सलाह नहीं दे रहा है, मेरी भी बेचने की सलाह कतई नहीं है, ठीक है। मेरे हिसाब से अगर आपको रिस्क लेने का शौक है तो पंद्रह रुपये का जो रे जो लेवल है वो थोड़ा सा अट्रैक्टिव हो सकता है। लेकिन अगेन मैं कह दूं, वही लोग निवेश करिए जो इस रिस्क को समझते हैं कि कल को अगर कुछ हो जाता है तो भैया संभलना पड़ेगा यहाँ पर। और यहाँ पर देखें तो 67% लोग कह रहे हैं खरीदो, 33% लोग कह रहे हैं कि होल्ड करो। इतना ही नहीं, कंपनी के बारे में अगर हम देखें तो इनके रेवेन्यू जो बढ़ रहे हैं ये एक अच्छा साइन है इनका, ये एक एडवांटेज है। और डिसएडवांटेज यहाँ पर ये भी है कि प्रॉफिट में नहीं है कंपनी, और अभी भी 2023 में कंपनी प्रॉफिट में नहीं रहेगी, क्योंकि पहले क्वार्टर में 140 करोड़, दूसरे क्वार्टर में 190 करोड़ का लॉस कर चुकी है। दो क्वार्टर का कुल मिलाकर 330 करोड़ के आसपास का इनको नुकसान हो चुका है, जो कि जो कि अच्छा साइन बिल्कुल भी नहीं है। कंपनी का प्रॉफिट में आना ज़रूरी है, रेवेन्यू बढ़ रहा है अच्छा साइन है, लेकिन प्रॉफिट में आना भी साथ ही साथ इतना भी ज़रूरी है। और यहाँ पर देखा जाए तो परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है, वैल्यूएशन भी थोड़ा सा ओवर वैल्यूड है। ग्रोथ की बात करें तो मार्केट के बाकी के मुकाबले इसमें उतना ग्रोथ देखने को नहीं मिला है। प्रॉफिट की बात करें तो एवरेज है ये, क्योंकि हो सकता है कि कुछ वक्त बाद दोबारा से प्रॉफिट मतलब प्रॉफिट कमाना शुरू कर दे, लेकिन वो उनको दिखाना पड़ेगा। होल्डिंग को लेकर अगर हम देखें, शेयर होल्डिंग की अगर हम बात करने जाए तो प्रमोटर के पास पचहत्तर परसेंट की होल्डिंग है, zero point zero three percent mutual fund के पास है, zero point sixty five percent other domestic institution के पास है, one point ninety four percent F I के पास है, रिटेल के पास ज़्यादा होल्डिंग है, sixteen point twenty seven percent retail investors के पास है, अदर पार्टीज के पास सिक्स पॉइंट टेन परसेंट की होल्डिंग देखने को मिल रही है। देखो Alok Industries, मैं ये कह रहा हूं कि ये एक रिस्की कंपनी है, बहुत ही ज़्यादा रिस्की कंपनी है, टेक्सटाइल सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनी है। और एक खबर के बारे में हम हर बार चर्चा करते हैं कि सरकार जो है वो इस सेक्टर पे फोकस कर रही है। पंद्रह हज़ार करोड़ का सरकार ने इंसेंटिव प्रोग्राम भी शुरू किया है टेक्सटाइल को लेकर, लेकिन जिन कंपनियों को शामिल किया है, कई सारी कंपनियों को शामिल किया है, किया है जिसमें ट्राइडेंट भी है, जिसको फ़ायदा मिलने वाला है सरकार के इस इंसेंटिव प्रोग्राम का, लेकिन उस लिस्ट में Alok Industries नहीं है। जब ये खबर आई थी मैंने वीडियो बनाकर आपको बताया भी था कि उस लिस्ट में Alok Industries का नाम अभी भी नहीं है, लेकिन हो सकता है कि आने वाले दौर में इनका नाम आ जाए, लेकिन अभी तक तो कोई नई लिस्ट अभी तक तो नहीं आई है। तो देखो मैं सिंपल चीज़ कहूँगा अभी आपके लिए कि Alok Industries एक बहुत बड़ा रिस्क यहाँ पर इन्वॉल्व तो है कि शायद इसकी डीलिस्टिंग हो जाए तो शायद आ, क्या कहते हैं कि भैया रिटेल इन्वेस्टर की सबसे ज़्यादा पिटाई हो सकती है तब, लेकिन ये तब की बात है, ठीक है। लेकिन और जैसा ही जैसे ही ऐसा कुछ होगा हमें खबरें मिलना, अपडेट मिलना शुरू हो जाएगी, ठीक है। तो मैं ये मानता हूँ कि अभी से उसके बारे में सोचकर अगर आप कोई शेयर्स को नहीं खरीदते हैं तो एक डिसएडवांटेज है। लेकिन अगेन बाइंग की रिकमेंडेशन ये नहीं है, मैं कहूँगा कि ये बहुत ही ज़्यादा रिस्क यहाँ पर इन्वॉल्व है। तो अगर आप खरीदारी भी करते हो तो थोड़ा सा ही निवेश करना, एक बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट करके मत बैठ जाना, क्योंकि कल को अगर बाजार में गिरावट आएगी, कल को अगर जिस तरीके से अभी कोविड के केसेस की खबरें सामने आ रही, कल ही मैंने एक वीडियो बनाया था जिसे मैंने खबर के बारे में बात करी थी कि चाइना में एक ही दिन में रिपोर्ट की गई है साठ हज़ार डेथ रिपोर्ट करी गई है, ठीक है। और ऐसी खबरों का कहीं ना कहीं असर पड़ता ज़रूर है बाजार में कि क्या पता शायद बाकी देशों में भी कोरोना के केस बढ़ते नजर आए, इवन भारत में भी बढ़ते नजर आए। अगर ऐसा होता है तो टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ को कहीं ना कहीं थोड़ा सा लॉस या नुकसान ज़रूर हो सकता है। लेकिन अगेन कहूँगा ये जो भी होगा वो एक टेम्पररी होगा। लॉन्ग टर्म में Alok Industries का मैं लॉन्ग टर्म का फ्यूचर अभी नहीं मानता हूं, क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि कंपनी का प्रॉफिट में आना ज़रूरी है, और अगर प्रॉफिट में आ भी जाती है ये कंपनी, उसके बाद कल को इसकी डीलिस्टिंग होगी कि नहीं उसके बारे में भी कहना मुश्किल। अगेन ये एक शॉर्ट टर्म का खिलाड़ी है, ये एक स्विंग ट्रेड का खिलाड़ी है, तो आपको यहाँ पर वही चीज़ ध्यान में रखनी है कि नीचे के लेवल पर खरीदो, ऊपर के लेवल के लेवल पर बेचो और भाग जाओ। लॉन्ग टर्म का गेम अभी Alok Industries में खेलना सही नहीं रहता, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा अनसर्टेनिटी यहाँ पर बनी हुई है और इसको ट्रैक करना ज़रूरी है, क्योंकि कल को क्या खबर निकल आए वो उसके आधार पर कई ज़्यादा आपको चेंजेस यहाँ पर शेयर प्राइस में देखने को मिल सकते हैं। तो Alok Industries रिस्की ज़रूर है, लेकिन रिस्क लिया जा सकता है, बाकी मर्जी आपकी है। एक और कंपनी है ट्राइडेंट लिमिटेड, ये भी इसी सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनी है। तैंतीस रुपए का शेयर है और ये ऑलमोस्ट आधा, मतलब आधे से भी ज़्यादा टूट चुका है ये, क्योंकि सिक्सटी एट रुपीज़ तक का हाई इसने बनाया था, तब से लेकर अब तक काफ़ी बड़ी गिरावट हम यहाँ पर देख चुके हैं। और अगर आप चाहते हैं कि मैं ट्राइडेंट लिमिटेड के ऊपर एक डिटेल वीडियो बनाऊं तो कमेंट में ट्राइडेंट लिमिटेड जरूर लिखेगा। जितनी ज़्यादा कमेंट आएगी उतना जल्दी वीडियो आएगा। वीडियो को यहीं पर एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Alok Industries के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.